है यह इस प्रॉल्म को सॉल करते हैं क्वेशन क्या करते है एट कॉंसेक्यूटिव नंबर और गिवन इफ दे एविरेज ऑफ तू नंबर दैट अपिर इन दे मिडल इस सिक्स देन दे सम आफ एट गिवन नंबर इस क्या कह रहा है कॉंसेक्ष्ट में हमें यह कह रहा है कि एट इन नंबर अपिर करें जो एवरेज कितना है वो सिक्स ἐ नंबर यहां पर रिख लेते हैं एक से स्टांट करते हैं। तो दूसरा नंबर क्या हो जाएगा एक स्प्लस वन होजाएगा Benny x plus 2 x plus 3 x plus 4 x plus 5 x plus 6 और x plus 7 यह हो जाएंगे हमारे 8 consecutive numbers ठीक है question में क्या कहता है कि जो दो number है middle में है middle में जो दो number होंगे वो कौन से हो जाएंगे 3 इधर से ले लो और 3 इधर से कर लो तो यह दो number middle वाले आ गए इनका कहता है कि इन दोनों का average है वो कितना है 6 है it means अगर हमें इस दोनों numbers का average निकालना हो तो हमें क्या जरूत पड़ेगी इस सम की जरूत पड़ेगी ठीक है इस क्या जरूत पड़ेगी सम की जरूत पड़ेगी सम कैसे निकालेगी x plus 3 plus x plus 4 यह हमरा सम हो जाएगा number of observations कितनी हो जाएगी 2 तो 2 से divide हो जाएगा यह कितने के बराबर है यह 6 के बराबर है यहां से हम क्या करेंगे x की value find out कर लेंगे 2x plus 7 equal to कितना हो जाएगा 12 और 2x बराबर कितना हो जाएगा यह 7 दर जाएगा तो यह 5 बराबर जाएगा 5 2 जरू जरूत एक्स की value कितनी हो जाएगी 5 by 2 तो हमें question में क्या मिल गया है यहां पर x की value x की value कितनी आगे x की value आगे 5 by 2 ठीक है अब हम क्या करेंगे कि हमें further क्या पूछ रहा है कि इन 8 consecutive number का sum बता हो इन सारे number का हमें क्या करना है sum बताना है तो हम इनको add करेंगे तो कितना आएगा 8 times तो x आ जाएगा 1,2,3,4,5,6,7,8 8 times तो x आ गया plus जो यह numbers है 1,2,3,4,5,6 और 7 इसको जो add करेंगे तो कितनी value आएगी 28 आएगी इसी तरीके से x की value अगर हम यहां पर put कर दें तो x into 5 by 2 plus 28 हो जाएगा ठीक है 2 से जो 8 simplify होग तो यहां 4 आएगा ठीक है 4 आएगा और यह क्या value हो जाएगी 20 plus 28 that turn out to be 48 option 4,48 इस question का सरी answer